अभी आप देख सकते हैं हमारा iphone है। अब हम इसका फिजिकल जो सिम कार्ड है इसको निकाल लेते हैं और आपको दिखा देते हैं कि क्या हमारा सच में eSIM कार्ड काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। आप देख सकते हैं हमने अपना जियो का सिम कार्ड को निकाल लिया है और इसको हमने साइड कर लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नेटवर्क आ रहे हैं इजीली और यहाँ पर सिम कार्ड भी नहीं है। तो चलिए सीखते हैं कि कैसे आपको जियो का eSIM कार्ड को एक्टिवेट करना है। तो दोस्तों जैसे आपने अभी देखा कि हमने अपने फिजिकल jio sim कार्ड को eSIM कार्ड में कन्वर्ट कर लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास दो अलग-अलग स्मार्टफोन है। जैसे कि एक iphone है जो कि iOS पे रन करता है और एक मेरे पास जो है गूगल पिक्सल 4a है जो android पे रन करता है। तो यहाँ पर कैसे आपको अपने jio sim कार्ड को अपने eSIM कार्ड में कन्वर्ट करना है ताकि आप इजीली अपने eSIM कार्ड को यूज़ कर सके, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको इस वीडियो से हेल्प मिलने वाली है। और दोस्तों इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक सुपर टिप्स दूंगा जिसमें कि आपको ये बताऊंगा कि आपको क्या गलती नहीं करनी है जिसकी वजह से आपका eSIM कार्ड खराब हो सकता है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. तो दोस्तों चलते हैं डायरेक्टली टॉपिक पर और आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि कैसे आपको अपने jio sim कार्ड को eSIM कार्ड में कन्वर्ट करना है। लेकिन दोस्तों हो सकता है आपके पास, आपके घर में किसी पर्सन के पास एयरटेल का सिम हो, तो कैसे आपको एयरटेल के सिम को eSIM कार्ड में कन्वर्ट करना है, इस पर हमने पहले से वीडियो बना रखा है। अगर आपको वीडियो देखना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को बाद में जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं डायरेक्टली टॉपिक पर।
दोस्तों अपने jio sim कार्ड को eSIM कार्ड में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास सबसे पहले IMEI number होना चाहिए और दूसरी चीज़ EID number आपके पास होना चाहिए। और वो आपको कैसे मिलेगा उसके लिए आपको सबसे पहले अपने iphone के सेटिंग्स में जाना है। अभी मैं आपको android के लिए ही बताऊंगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर जनरल में जाना है। जैसे आप जनरल में जाएंगे उसके बाद आप यहाँ पर अबाउट फ़ोन में जाएंगे और उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको आपका IMEI number और आपको यहाँ पर जो है EID number भी मिल जाएगा। अब दोस्तों अगर आप सैमसंग का मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है, अबाउट फ़ोन में जाना है और उसके बाद स्टेटस में जाना है और वहाँ पर आपको आपका EID number और IMEI number आपको दिख जाएगा। अगर आप दोस्तों गूगल पिक्सल या मोटोरोला का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो आपको सेटिंग्स में जाना है और अबाउट फ़ोन में आपको ये सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। चलिए अब बात कर लेते हैं कि जब आपको अपना EID number और IMEI number आपको मिल जाए तो आपको उसको कहीं लिख लेना है। उसके बाद आपको एक SMS type करना है, नॉर्मल SMS, और यहाँ पर आपको लिखना है कैपिटल लेटर में यानी कि बड़े अक्षरों में GET eSIM, यानी कि GET eSIM आप लिखेंगे कैपिटल में इस तरीके से। उसके बाद जो भी आपका EID number है आपको सबसे पहले अपना EID number type करना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना स्पेस देना है और अपना जो है EMI number आपका फ़ोन को टाइप करना है।
उसके बाद आपको उसको भेजना है वन डबल नाइन पे। अब दोस्तों हमने यहाँ पर एसएमएस भेज दिया है वन डबल नाइन पे। इसके बाद आपको एक एसएमएस मिलेगा जिसमें आपको यहाँ पर activation कोड भी दिया जाएगा और उसके बाद आपको एक दूसरा भी एसएमएस आएगा और यहाँ पर एक दूसरा एसएमएस है जिसमें कि हमें हमारा जो है eSIM कार्ड नंबर भी मिला है। तो याद रखिएगा eSIM कार्ड नंबर को आप कहीं लिख लेंगे ताकि आपको ध्यान रहे। अब दोस्तों आपको एक एसएमएस और टाइप करना है और टाइप आपको कैपिटल लेटर में करना है I M C H G यानी कि सिम चेंज, इस तरीके से आपको लिखना है S I M C H G space आपको देना है। उसके बाद जो भी आपको esim नंबर मिला था अभी एसएमएस में उसको आपको यहाँ पर सही तरीके से टाइप करना है और इसको आपको सेंड करना है वन डबल नाइन पे यानी यानी कि एक सौ निन्यानवे पे। अब दोस्तों आप देख पाएंगे हमने यहाँ पर जो है एसएमएस कर लिया है। उसके बाद हमें एक दूसरा एसएमएस प्राप्त होगा, thank you for giving the request for eSIM. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर आपको दो घंटे के अंदर अंदर अपडेट मिल जाएगा। तो आप थोड़ा सा दो घंटे तक वेट कर लेंगे, लेकिन ये अपडेट जल्दी मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरीके एक और एसएमएस आएगा जिसमें लिखा रहेगा thank you for confirming the device detail. तो यहाँ पर देखिएगा आपको आपका नंबर और esim नंबर, आपका वर्चुअल esim नंबर आपको दिख जाएगा। अब आपको करना क्या है कि एक और एसएमएस टाइप करना है और एसएमएस आपको भेजना है वन एट थ्री पे और एसएमएस में आपको वन टाइप करना है क्योंकि अगर आप esim में इसको कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको कंफर्मेशन मैसेज देना पड़ेगा। तो चलिए हम वन एट थ्री पे एक एसएमएस कर लेते हैं। अब दोस्तों हम मैसेज में आ चुके हैं, हमने यहाँ पर वन टाइप किया, अब हम इसको भेज देंगे वन एट थ्री पे और दोस्तों यहाँ पर देखिएगा एसएमएस हमारा चला गया है। इसके बाद आपको एक और एसएमएस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि thank you for giving the consent और यहाँ पर देखिएगा हमें एक एसएमएस भी आ चुका है। अब दोस्तों आपको जियो की तरफ से एक ऑटोमेटिक कॉल आएगा और उसमें आपको यहाँ पर कंफर्मेशन देना होगा। तो चलिए हम थोड़ा सा कॉल का वेट कर लेते हैं। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये process आपका छः दिन के अंदर अंदर कंप्लीट होना चाहिए। अगर छः दिन के अंदर आप इस process को कंप्लीट नहीं करते हैं तो आपका रिक्वेस्ट सेवन डेज में ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा।
Initiating the SIM upgrade request for your Jio number 8 8. Please press 1 to share your consent to process the request. Press 2 to validate ICCID later.
तो दोस्तों यहाँ पर आपको वन टाइप करना है।
Please enter the first 19 digits of the SIM number. If you have a physical SIM available with you, the same is available at the back of your SIM card.
जो आप
In case of eSIM, please type the 19-digit SIM number which you would have received through SMS.
दोस्तों जो भी आपको esim नंबर आया था, कार्ड नंबर, वो आपको टाइप करना होगा।
The SIM number entered by you is 8 9 9 1 8 7. To confirm, press 1. To re-enter the number, press 2. Thank you for giving the request for SIM upgrade for Jio number 8 8.
You will receive a confirmation through SMS as soon as your new SIM is active.
अब दोस्तों हमें कंफर्मेशन कॉल आने के बाद यहाँ पर देखिएगा आपको इस तरीके से एसएमएस आएगा। और दोस्तों जब आपको कंफर्मेशन कॉल आता है तो आपको सिंपल उसको वन प्रेस करना है। उसके बाद जो भी आपको esim नंबर मिला था उन्नीस डिजिट का आपको एसएमएस में, उसको आपको टाइप करना है और आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है। और इस तरीके से आपको एसएमएस भी मिल जाता है और चौबीस घंटे के अंदर अंदर जो आपका सिम कार्ड है वो डीएक्टिवेट हो जाता है। अभी आप देख सकते हैं कि मेरा सिम कार्ड पे नेटवर्क नहीं आ रहे हैं, इट मीन्स कि मेरा सिम डीएक्टिवेट हो चुका है। तो चलिए अब मुझे करना यह है कि इसको एक्टिवेट करना है। तो एक्टिवेट करने के लिए चलिए मैं आपको process बता देता हूं। अब दोस्तों सिम को एक्टिवेट करने के लिए आपको process फॉलो करना है, लेकिन याद रहे कि अगर आपके सिम कार्ड पे वो नेटवर्क नहीं आ रहे हैं तो आपको सबसे पहले वाईफाई से अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है, तभी ये वर्क करेगा। अब आपको अब अपने iphone की सेटिंग्स में जाना है और जैसे आप सेटिंग्स में जाएंगे उसके बाद यहाँ पर देखिएगा मोबाइल डाटा है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो यहाँ पर आप देखिएगा नीचे ऐड डाटा प्लान, तो आपको ऐड डाटा प्लान पे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे थोड़ा सा यहाँ पर प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर जैसे ही पेज कंप्लीट तरीके से रिफ्रेश हो जाएगा तो यहाँ पर देखिएगा जियो न्यू डाटा प्लान आपके सामने दिख रहा है। तो आपको क्लिक करना है जियो डाटा प्लान के ऊपर और ऐड डाटा प्लान के ऊपर। जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है। ऊपर यहाँ पर देखिएगा प्रोसेसिंग हो रहा है और जैसे ही कंप्लीट तरीके से यहाँ पर प्रोसेसिंग होगा आपका जो है eSIM card जियो का एक्टिवेट हो जाएगा। तो चलिए हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ऐड डाटा प्लान में आ गया है। तो अब नीचे से इसको आपको ऐड डाटा प्लान पे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आप इसको प्राइमरी रखना चाहते हैं, सेकंड रखना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन से फिजिकल सिम कार्ड को निकाल लेना है और उसके बाद देखिएगा आपका सिम कार्ड इजीली एक्टिवेट हो जाएगा।
अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि क्या आपको गलती नहीं करनी चाहिए, जो कि मैंने आपके लिए बताया था स्टार्टिंग में कि सुपर टिप्स मैं आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों जब भी आप iphone में मोबाइल डेटा में जाते हैं तो वहां पर जो है रिमूव मोबाइल डेटा करके एक ऑप्शन आता है। अगर आपने वो रिमूव कर लिया है तो उसके बाद आपका सिम काम नहीं करेगा। जैसे मैं आपको साइड में दिखा रहा हूँ, तो आपको कभी भी गलती नहीं करनी है, रिमूव डाटा प्लान आपको नहीं करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको जियो के सिम कार्ड को eSIM card में कन्वर्ट करना है। हालांकि दोस्तों हो सकता है फ्यूचर में कभी आपका मोबाइल फ़ोन ख़राब हो जाए या किसी वजह से आप अपने eSIM card को फिजिकल सिम कार्ड में वापस कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि कैसे आपको eSIM card को फिजिकल सिम कार्ड में वापस कन्वर्ट करना है, इस पर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपको वीडियो देखना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको ऊपर आई बटन पर वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के साथ में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। So thank you.